तीश बेहत धीमी और कई सबूत नश्ट भी किये जा चुके हैं। पियम योगी आदितनात में हटा दिया है। मामले में लापरवाही बढ़ती गई है। ये आरोफ लगाया है रीता बहुगुणा जोशी ने। पुलिस के सामने दिया गया ये बयान मुजफर पुरकान की किसी पीड़ता का नहीं है। नाहीं बयान देने वाली बच्ची बिहार की रहने वाली है। ये बयान बिहार से सचे यूपी के धिवरिया का है। जहां बालिका ग्रेस से निकल कर पुलिस के पास पहुंची बच्ची के बयान से हड़ कम मच गया। बच्ची के दिए बयान के बाद मुजफर पुरकांट से सबक लेते हुए योगी की पुलिस ने कारवाई करने में देरी नहीं की। आननफानन में दिवरिया के स्टेशन रोड पर बने मा विंदवासनी बालिका ग्रीपर पुलिस पहुंची और 24 लड़कियों को मुक्त कराया। पुलिस ने संशाले का गिरज़त रिपाठी, उसके पती और बेटे को भी गिरफतार कर लिया। इसने पताया कि यो लड़किया 15-18 साल की हो जाती है उनके साथ गलत व्यवार भी होता है। हैरानी तो ये है कि विंदवासनी बालिका ग्रीप के खिलाफ अनियमे तता के अरोब की CBI जाद चल रही है। सरकारी अनुदान भी बंध है लेकिन विंदवासनी बालिकाग्री प्रशासन के नाक के नीचे धडलले से चल रहा था अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या मुझफरपुर से 236 किलोमीटर दूर यूपी के दिवर्या में भी मुझफरपुर जैसा कांड हुआ क्या दिवर्या में भी बालिकाग्री में रहने वाली बच्चीयों के साथ यौन सोशन होता रहा है रोती बिलक्ती बच्ची के बयान के बाद पुलस भी मान रही है कि महिला प्रसीक्षण और समा सेवा के नाम पर वहां कुछ गड़बड होता रहा संस्ता की मानिता भी रद कर दी गई कुछ बच्चों को भी हटाया गया लेकिन फिर भी बालिकाग्री कैसे चल रहा था किसकी इजाज़त से चल रहा था ये कोई नहीं जानता शायद कोई जानना भी नहीं चाहता आज तक ब्योरो पुरे मामले पर सामाजी कल्यान मंतरी रीता भुगणा जोशी ने कहा है कि कारवाई की गई है डीम को फोरण हटा दिया गया अश मामले की निश्पक्ष जांच की जाएगी स्पष्ट है कि योगी सरकार किसी भी तरह से किसी भी अपरादे घटना को और इस प्रकार के जो प्रकरण होंगे उनमें गंभीर से गंभीर कारवाई करने के लिए कटिबध है उन्होंने सारे प्रक्रण को और उसके बारे में जानकारी लेने के बाद जो रिपोर्ट्स कमिशनर के हां से, जिलादिकारी के हां से और प्रमुक सचिव द्वारों ने प्रस्तुत की गई उसके अधार पर कुछ तत्कालिक निर्ने लिए हैं माने मुकर्ण मंत्री जी के आदेश से तत्काल वहां के जिलादिकारी को हटा दिया गया है